डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 4 सितंबर 2022 संडे यानी कि रविवार के दैनिक राशिफल के बारे में। एक सामान्य सा विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। राशिफल की तरफ हम अवश्य अग्रसर होंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। 4 सितंबर 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी अष्टमी, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा, योग रहेगा विषखंबा, करण रहेगा बाव और वार रहेगा रविवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता सिक्स वन ए एम पे उदय होकर अस्त होंगे सिक्स फोर्टी पी एम पर। चंद्रमा वृश्चिक में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा उनका ज्येष्ठा और सूर्य देवता सिंह में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पूर्व फाल्गुनी। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त फोर थर्टी वन ए एम से फाइव सिक्सटीन ए एम, अभिजीत मुहूर्त इलेवन फिफ्टी फाइव ए एम से ट्वेल्व फोर्टी सिक्स पी एम और अमृत काल वन ट्वेंटी टू पी एम से टू फिफ्टी थ्री पी एम। कुछ अशुभ मुहूर्तों की बात करते हैं। राहु काल फाइव फाइव पी एम से सिक्स फोर्टी पी एम और गुलिक काल थ्री थर्टी पी एम से फाइव फाइव पी एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार सूर्य चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। शुरुआत करेंगे मेष के साथ। एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने आप को एक्सप्रेस कीजिए, जो भी मन में चल रहा है उस चीज़ को एक्सप्रेस कीजिए। अपने आप को दबा कर बैठे हुए हैं, अपने मन की बातों को दबा कर, कर बैठे हुए हैं, जो कि आपके नेचर के विरुद्ध है। Mesh Rashi के जातक लीडर होते हैं, बॉर्न लीडर होते हैं, थोड़े से एग्रेसिव होते हैं, लेकिन ये चुप बैठने वालों में से नहीं है, ये सहम कर बैठने वालों में से नहीं है। लेकिन पिछले दो तीन दिनों से कुछ ऐसा हो रहा है जो आप अपने आप को ढंग से लोगों के सामने एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे। जो भी कारण हो उसको हटाकर अपना नेचुरल व्यक्तित्व जीने की कोशिश कीजिए। अभी आपको बहुत कुछ करना है, अपने आप को और इम्प्रूव करना है। यदि जो भी रीज़न है जो आपको होल्ड बैक कर रहा है उससे निकलने का प्रयास कीजिए। अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए। वो कोई भी हो जो आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ थोड़ा खिलवाड़ करता है, या तो उसको आज आंसर दे दीजिए या तो उस व्यक्ति को अपने जीवन से दूर करना शुरू कर दीजिए। अपने जीवन में पॉजिटिविटी आप अपने आप से ला सकते हैं। आज अपनी वाणी पर बहुत कंट्रोल रखिएगा, वाणी के कारण थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, जो लोग संडे को भी काम करते हैं, ज़्यादा भरोसा किसी पे मत कीजिएगा। आज आपके अपने ही आप पर थोड़ा आपके लिए कुछ नुकसान कर सकते हैं। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे अच्छा दिन दिख रहा है, कुछ ना कुछ सकारात्मक हो सकता है। लव लाइफ अच्छी है, एक दूसरे के साथ समय व्यतीत करने का मन करेगा, मौका भी मिलेगा, अच्छा दिन है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, एक टीम की तरह आगे बढ़िए। एक व्यक्ति इधर जा रहा है, एक व्यक्ति उधर जा रहा है, ऐसा इस समय लग रहा है। जब आप विवाह के बंधन में बंध गए हैं तो एक टीम की तरह आगे बढ़िए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा अपने कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिए, रिटर्न कम्युनिकेशन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, जहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम शायद आ रही हैं। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, तीसरा स्थान अत्यंत बली है। आज अचानक से कोई यात्रा का प्लान मत बनाइएगा। आपके लिए उपाय यह है कि सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम निव-, ओम नमः शिवाय का जाप कीजिए। शुभ अंक है आपका चार, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। चलते हैं Taurus यानी कि वृषभ की तरफ। एक ही चीज़ कहूँगा कि अपनी प्रायोरिटी की लिस्ट में सबसे ऊपर नाम अपना रखें। ठीक है, लोगों के लिए आपको कुछ करना चाहिए, अपने आसपास के लोगों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने घर के लोगों के लिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अपने आप को भूल जाएं। और इसके कारण क्या हो रहा है, आप बहुत अकेला फील कर रहे हैं, क्योंकि आपको ये लगता है कि आप तो सबके लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन जब आपकी किसी ज़रूरत की बात आती है तो कोई भी उसका ध्यान नहीं देता। ये जो अकेलापन है ये आपको थोड़ा आगे चलकर तंग करेगा। ठीक है, लोगों के लिए काम कीजिए, उनके काम आइए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं अपने आप को भूल जाएं। होता है कभी-कभी vrishabh Rashi के लोगों के साथ, हाँ, ये बहुत रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी का लोग गलत फ़ायदा भी उठाते हैं, इनको फॉर ग्रांटेड लेते हैं। वैसे दिन अच्छा दिख रहा है, भाग्य का साथ प्राप्त हो सकता है। अपने स्किल्स को और अपडेट कीजिए, जो भी आपकी लाइफ स्किल्स हैं, प्रोफेशनल स्किल्स हैं, खाना बनाना सीखिए या कुछ ना कुछ आज सीखिए। आज अपने मन को थोड़ा डाइवर्ट करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। धन के संबंध में दिन बहुत अच्छा है, लेकिन बार-बार वर्ग कुंडलियाँ भी यही कह रही हैं कि अपने आप पर फोकस बढ़ाइए। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन दिख रहा है। कॉरपोरेट सेक्टर में है तो बहुत अच्छा एनवायरनमेंट रहेगा। बिजनेस के हिसाब से अपने बिजनेस को एनालाइज करने का दिन है। यदि आज छुट्टी है, नहीं जाना काम पे या जाना भी है, आधा घंटा एक घंटा एनालाइज कीजिएगा कि पिछले एक हफ्ते में कहाँ गलतियाँ हुई, आने वाले एक हफ्तों में कहाँ पे हम चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। लव लाइफ अच्छी दिख रही है, पैशनेट दिन है। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे भी एक अकेलेपन का भाव रहेगा। आपको ऐसा लगेगा कि आपके लाइफ पार्टनर आपकी बातों को समझते नहीं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, जो कुछ भी आपके पास है उन्हीं चीज़ों को यूज़ कर कर आगे बढ़िए। ये मत सोचिए कि ये आएगा तब मैं कुछ करूँगा, ये आएगा तब कुछ करूँगा, समय निकल जाएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दूसरा स्थान अत्यंत बली है, तो मैंने पहले ही कहा था धन के संबंध में दिन अच्छा दिख रहा है, ये चीज़ उसको कंफर्म कर रही है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। दिन ठीक है, लेकिन आपने अपने आप को कहीं बांध रखा है अपने दिमाग के बंधनों में, यानी कि अपनी सोच के बंधनों में कि मैं ये नहीं कर सकता या मैं ये नहीं कर सकती, जबकि सच्चाई इसके विपरीत है, बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन वो कॉन्फिडेंस की कमी है। अपने मन को, अपने मस्तिष्क को थोड़ा क्लियर कीजिए, क्योंकि इतना कुछ चल रहा है मन में कि वो जो क्लैरिटी ऑफ थॉट्स है जो बहुत ज़रूरी है इस समय आपके जीवन में, वो नहीं आपको प्राप्त हो रही। आप अपने आप को ही छोटा समझ लेते हैं कि नहीं, जैसे मैंने कहा मैं नहीं कर सकता, कर सकते हैं, लेकिन मन में आ जाता है कि नहीं मुझसे ये नहीं हो पाएगा, और यही चीज़ है जो आपको परेशान कर रही है। ज़्यादा लोगों पर भरोसा नहीं कीजिए, ज़्यादा लोगों पर डिपेंडेंट मत रहिए, सेल्फ डिपेंडेंट रहिए, अपनी खुशियों को किसी और पे डिपेंडेंट मत बनाइए, यानी कि कोई है तो आप खुश हैं, कोई नहीं है तो आप गमगीन हैं। ऐसा यदि हो गया तो जीवन व्यतीत करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक बैलेंस लाने का प्रयास कीजिए अपने जीवन में। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक दिख रहा है। यदि जॉब चेंज के बारे में सोच रहे हैं तो अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। ऐसा नहीं कि एकदम जॉब ऑफर आ जाएगा, इंटरव्यूज़ होते हैं, सब कुछ होता है, तो थोड़ी अपनी स्किल्स को अपडेट कर लीजिए। बिजनेस, थोड़ा यहाँ पे भी वही चीज़ दिख रही है, अपनी एबिलिटीज़ पर थोड़ा और ट्रस्ट आपको करना पड़ेगा, अपने ऊपर ट्रस्ट बढ़ाना पड़ेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे दिन अच्छा दिख रहा है, कंपैटिबिलिटी रहेगी, वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिख रहा है, अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। स्टूडेंट्स डायरेक्शनलेस दिख रहे हैं, करना क्या है, जाना कहाँ है, क्या प्राप्त करना है, पिछले दो तीन दिन से कंफ्यूज से हो गए हैं। ऐसा है तो किसी से गाइडेंस मांगिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है। अब क्योंकि मन में इतना कुछ चल रहा है और फिजिकल एनर्जी ज़्यादा रहेगी, तो ये एक और एक इम्बैलेंस की स्थिति आज आपके जीवन में उत्पन्न करेगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है साठ प्रतिशत। चलते हैं cancer यानी कि कर्क की तरफ। जो अभी प्रॉब्लम आपके साथ आ रही है ज़्यादातर पर्सनल लाइफ में या कहीं ये मानसिक तौर पर, उससे आप खुद ही निकल सकते हैं, क्योंकि उसको एग्जैजरेट खुद ही किया है आपने। कभी-कभी बहुत ओवर थिंक करते हैं kark Rashi के जातक। मैं कई बार बता चुका हूँ, जल तत्व की राशि है, सेंसिटिव लोग होते हैं। अब छोटी-छोटी चीज़ों को मन से लगा लेते हैं और इस समय भी ऐसा ही कुछ लग रहा है। ये जो नकारात्मकता है, ये जो डार्कनेस है, ये जो अनसर्टेनिटी का माहौल है, इससे आप खुद ही अपने आप को निकाल सकते हैं, प्रयत्न खुद ही करने पड़ेंगे।
अगर आपको जीवन में अब आगे बढ़ना है, ऐसा दिख रहा है कुछ आने वाले दिन थोड़े अच्छे तो होंगे लेकिन चैलेंजिंग होंगे, तो अपने साहस को थोड़ा और बढ़ाना पड़ेगा। एक लीडर बन के उभरने का मौका प्राप्त हो सकता है, लेकिन आपको उस मौके का फ़ायदा उठाना है। ऐसा लग रहा है कि आज का दिन भी थोड़ा इमोशंस आपके ऊपर हावी रहेंगे और थोड़ा सा मन विचलित रहेगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है। आज भाग्य का साथ बहुत प्राप्त होगा कार्यक्षेत्र में। बिजनेस, आपको एक आइडिया होना चाहिए कि बिजनेस को आगे कैसे लेके जाना है। अदरवाइज इस समय लग रहा है जिनके साथ प्रॉब्लम्स आ रही है बिजनेस में कि वो क्लूलेस हैं कि करना क्या है। अब यहाँ पे किसी से गाइडेंस भी ले सकते हैं, थोड़ा रिसर्च भी कर सकते हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, आज का दिन एक दूसरे को जानने पहचानने के लिए दीजिएगा। भले ही दो साल एक साथ हैं, तीन साल एक साथ हैं, लेकिन चेंजेस आते रहते हैं। तो आज का दिन एक दूसरे को दीजिएगा जहाँ पे बातचीत कर सके, क्या बदलाव आ रहे हैं जीवन में, उनके बारे में बात हो सके। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है आज का, हारमोनियस दिन है, कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी, अच्छी बातचीत होगी। स्टूडेंट्स, थोड़ा मोटिवेशन चाहिए आपको जीवन में आगे बढ़ने के लिए, कहीं ना कहीं से ढूंढिए उसको। जहाँ तक सेहत की बात है, एंग्जाइटी और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, थोड़ी तबीयत बिगड़ सकती है आज, शाम के समय ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है छः, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं Leo यानी कि सिंह की तरफ। अपने साथ थोड़ा सौम्य रहिए, दूसरों के साथ तो रहिए ही। अभी क्या हो रहा है कि कुछ गलत हुआ है जीवन में रिसेंटली या ओवरऑल भी, तो उसका जिम्मेदार अपने आप को, उसका कसूरवार अपने आप को ठहरा रहे हैं, जिसका कोई कारण नहीं है। क्योंकि नियति का खेल होता है, अच्छा होता है बुरा होता है, उसमें बहुत हद तक प्री डिसाइडेड होता है। थोड़ा सा हमारा अपना हाथ होता है उसमें, उसको हम थोड़ा बहुत बदल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर तो नियति ने डिसाइड करके रखा होता है। तो गलत चीज़ों के लिए अपने आप को ज़िम्मेदार ना ठहराएं। थोड़ा रिलैक्सेशन का दिन है, संडे का दिन है, यदि मौका मिलता है आपको छुट्टी का, तो आज का दिन अपने माइंड को, अपने बॉडी को रिलैक्स कीजिएगा, अपनी एनर्जी को जैसा कहते हैं रिजुविनेट कीजिएगा। उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। कुछ नया जानने का प्रयास कीजिए, अपने माइंड को थोड़ा डाइवर्ट कीजिए, कुछ ऐसी चीज़ जानने का प्रयास कीजिए जो शायद आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी से अलग है। अपने कम्युनिकेशन पर भी थोड़ा ध्यान आपको देना पड़ेगा। जब बातें रखते हैं दूसरों के सामने वो स्पष्ट नहीं होती, और आज भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। करियर के हिसाब से ठीक ठाक दिन है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, अगर कोई काम नहीं बन रहा तो उसके अल्टरनेटिव्स ढूंढने की कोशिश कर लीजिए। लव लाइफ अच्छी दिख रही है। यदि रिसेंटली बहुत झगड़ा हो गया था, ब्रेकअप तक बात पहुंच गई थी, तो आज भाग्य मौका दे सकता है चीज़ों को सुधारने का। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है आज का, एक दूसरे का साथ प्राप्त होगा। स्टूडेंट्स, अपने शब्दों की मर्यादा पर ध्यान दिया कीजिए। ठीक है, यंग होते हैं लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें बोल जाते हैं जो अच्छी नहीं लगती आपके मुख से। और वैसे भी अपने, जैसे मैंने कहा था कि कम्युनिकेशन पे थोड़ा आपको ध्यान देना ही पड़ेगा, स्टूडेंट्स के लिए भी अप्लाई होता है। सेहत के हिसाब से थायराइड की प्रॉब्लम यदि आपको है, थोड़ी दिक्कत बढ़ सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका ग्यारहवां स्थान अत्यंत बली है, यानी कि लाभ स्थान, तो कुछ ना कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका छः, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं कन्या यानी कि Virgo की तरफ। दिन तो आपका ठीक ठाक दिख रहा है, थोड़ा लॉन्ग टर्म सोचिएगा आज। अगर छुट्टी का दिन है, संडे का दिन है, लॉन्ग टर्म सोचिएगा। अगर कोई आपसे बुरी तरह से आज बात करता है तो ज़रूरी नहीं कि आपको भी उनके स्तर पर जाके बात करनी है। अपना ग्रेस, अपनी इंटेग्रिटी बचा के रखिएगा, बना के रखिएगा। अनिश्चितता थोड़ा सा घेर सकती है आज दिन के मध्य भाग के आसपास, तो अपने आप को कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रखिएगा। थोड़ा एंटरटेनमेंट का आज साथ ले सकते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, मूवी देख सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि अपने माइंड को थोड़ा खाली करना पड़ेगा, क्योंकि एक जैसे जिसको कहते हैं बहुत क्लटर, बहुत कुछ जमा कर लिया है अपने अपने माइंड में, और उसके कारण कंफ्यूज तो नहीं कहूँगा लेकिन क्लियर नहीं सोच पा रहे। इस चीज़ पर थोड़ा काम करना पड़ेगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा दिख रहा है, अच्छा माहौल रहेगा। बिजनेस के हिसाब से पुरानी चीज़ों पर मत जाइए, पुरानी सोच पर मत जाइए, कुछ नए तरीके अपनाने पड़ेंगे जीवन में। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, एक दूसरे की संवेदनाओं को समझने का दिन है। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिख रहा है आज का, अच्छा आप दोनों के बीच में माहौल रहेगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि दिन तो ठीक है, लेकिन थोड़ा सा इमेच्योर से आप रहेंगे। आज नहीं, पिछले कुछ दिनों से रह रहे हैं और इसके कारण गलतियां कर रहे हैं। सेहत के हिसाब से वात रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान यानी कि कार्य क्षेत्र, कार्यस्थान अत्यंत बली है। जॉब में कुछ ना कुछ सकारात्मक आज हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं तुला यानी कि लिब्रा की तरफ। दिन अच्छा दिख रहा है, घर वालों को समय दीजिएगा। ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी यदि आज का दिन ज़्यादा से ज़्यादा समय आप अपने घर वालों के साथ व्यतीत करते हैं। दूर रहते हैं उनसे तो बातचीत कीजिए। थोड़ा सा अपने कंफर्ट जोन से आपको निकलना पड़ेगा। वो समय आ चुका है, पिछले कुछ दिनों से कंफर्ट जोन में है, और जब व्यक्ति बहुत लंबे समय तक कंफर्ट जोन में चले जाता है तो ग्रो करना बंद कर देता है। आज इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, सोचने समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, एक क्लैरिटी ऑफ थॉट आपके पास रहेगा जो कि अच्छी चीज़ है। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ी कमिटमेंट में कमी आ रही है, यानी कि मन नहीं लग रहा, उसके कारण गलतियाँ हो रही हैं, आज भी हो सकता है, इस पर कंट्रोल कीजिए। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा दिख रहा है, पैसा आएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बैलेंस लाने का प्रयास कीजिए, बैलेंस नहीं दिख रहा।
या तो बहुत अच्छा हो जाता है या तो बहुत बुरा, और ये चीज़ बहुत नकारात्मक होती है। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा समय दीजिएगा, स्पेस दीजिएगा अपने लाइफ पार्टनर को। ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट भी कभी-कभी हानिकारक होता है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि अपनी एनर्जी, अपनी ऊर्जा एक जगह पे लगाएं। इस समय छिन्न भिन्न हो रही है आपकी ऊर्जा और ये नकारात्मक है। सेहत आज की अच्छी दिख रही है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो भाग्य का साथ भी प्राप्त होगा। दिन तो अच्छा दिख रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। मिला जुला सा दिन दिख रहा है। एक चीज़ कहूँगा कि अपने आप से कनेक्ट बढ़ाइए। ऐसा हो रहा है कि लोगों के जीवन में इतना इन्वॉल्व हैं, लोगों से एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं, लोगों के लिए सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन अपने आप को कहीं भूल गए हैं। और जब हमारा अपने आप से कनेक्शन टूट जाता है तो बहुत परेशानी होती ही है। और आज का दिन है दोबारा अपने आप को जानने का। हम लोगों को जानने का प्रयास करते रहते हैं, अपने आप को जीवन भर नहीं जान पाते। आप जैसे हैं बहुत अच्छे हैं। अगर कोई व्यक्ति आप में चेंज लाने का प्रयास कर रहा है तो उस व्यक्ति को बोल दीजिए कि भैया मैं चेंज नहीं होने वाला, क्योंकि आप जैसे हैं ईश्वर ने आपको वैसा बता बनाया है और आप वैसे ही परफेक्ट हैं। जो आपके अपने हैं, वो आपके भाई बहन हो, माँ बाप हो, दोस्त हो, जो रियल दोस्त होते हैं, उनके साथ समय ज़्यादा व्यतीत किया कीजिए। अभी ऐसा लग रहा है कि आपका जो एक सोशल सर्कल है वो थोड़ा ख़राब सा हो गया। ख़राब मतलब उसमें ऐसे लोग हैं जो मतलबी हैं, जो मटेरियलिस्टिक हैं, कुछ समय के लिए आपके साथ आते हैं और अपना मतलब निकाल के चले जाते हैं। इन लोगों को जानने का प्रयास कीजिए। आज क्रिएटिविटी काफ़ी रहेगी। जहाँ तक कार्य क्षेत्र की बात है, कंसंट्रेशन की थोड़ी कमी रहेगी जिसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, लाभकारी दिन है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा एक्सप्रेसिव बनिएगा। मन में जो भी चल रहा है वो बात करिएगा अपने पार्टनर से। ज़्यादा टाइम भी कोई मन में बात रहती है तो वो बहुत गलत तरह से बाद में बाहर निकलती है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, सेंसिटिव दिन दिख रहा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा दिन है, कुछ ना कुछ बहुत सकारात्मक होगा आपके साथ। सेहत, यदि आपको हृदय रोग है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम स्थान अत्यंत बली है। दिन की शुरुआत थोड़ी अनिश्चितता के बरा के साथ हो सकती है। कोई भी बड़ा निर्णय मत लीजिएगा सुबह सुबह। उपाय है सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भानवे नमः इस मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। चलते हैं धनु यानी कि Sagittarius की तरफ। कुछ भी बड़ा निर्णय लेना है आज तो बहुत श्योरिटी के साथ लीजिएगा। अगर श्योर नहीं है, टेन परसेंट भी श्योर नहीं है तो उस निर्णय को अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि वो नकारात्मक दिशा में जा सकता है।
अपनी स्ट्रेंथ ढूंढिए, अपने विश्वास को दोबारा ढूंढिए, जो कि पिछले कुछ दिनों से थोड़ा सा कम हो चुका है। अपने जीवन में एक बाउंड्रीज क्रिएट कर लीजिए, यानी कि किसका कितना इन्वॉल्वमेंट आपके जीवन में हो सकता है वो आपके हाथों में होना चाहिए, उनके नहीं, क्योंकि इस समय आपके जीवन में कुछ लोगों का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा हो रहा है जो आपको परेशान कर रहे हैं मानसिक तौर पर ज़्यादा। अपनी इंडिविजुअलिटी ढूंढने का आज प्रयास करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। खर्चों पर थोड़ा आज कंट्रोल कीजिएगा, ना केवल आज बल्कि पिछले कुछ दिनों से भी खर्चे थोड़े बढ़ गए हैं, इन पर कंट्रोल कीजिए। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है, कुछ एजुकेशन संबंधित करते हैं लाभ होगा। बिजनेस अत्यंत लाभकारी दिन है, आज अचानक से भाग्य का साथ मिल सकता है बिजनेस में। लव लाइफ, यहाँ पे थोड़े कॉन्फ्लिक्ट्स, थोड़ी लड़ाइयाँ, थोड़े झगड़े होते हुए दिख रहे हैं। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा एक्सेप्टिंग बनिएगा। हर व्यक्ति में दुनिया भर की खामियां होती हैं, कोई भी परफेक्ट नहीं होता, लेकिन ये हमारे ऊपर है, हम किसी व्यक्ति के पॉजिटिव चीज़ों को ढूंढते हैं या नेगेटिव चीज़ों को, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, सकारात्मकता आएगी। स्टूडेंट्स, अपनी स्टडीज़ के साथ कुछ ऐसी चीज़ भी कीजिएगा जो आपको थोड़ा पैशनेट लगती है या फिर जो आपका आपकी हॉबीज़ हैं, उससे क्या होगा, माइंड थोड़ा फ्रेश हो जाएगा। सेहत के हिसाब से पैरों में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, स्लीप डिसऑर्डर्स, एंग्जाइटी तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका सातवां स्थान अत्यंत बली है। आपकी इमेज यदि कुछ लोग ख़राब कर रहे हैं तो ये ठीक करना आपके हाथ में ही है, ज़्यादा देर मत करिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ, आप जैसे हैं वैसे बहुत अच्छे हैं। लोगों के सुझाव के कारण, लोगों की निंदा के कारण अपने आप को बदलने का प्रयास मत कीजिए। निंदा जो भी करता है उसको सुनिए, एक कान से दूसरे कान से निकाल दीजिए। क्रिटिसिज्म ठीक है, अगर कोई आपका क्रिएटिव क्रिटिसिज्म करता है, कोई अपना आपको आपके बेटरमेंट के लिए कुछ क्रिटिसाइज़ करता है, ठीक है, लेकिन कोई व्यक्ति बस अपने मतलब के लिए आपकी निंदा करता है और उसके कारण आप नकारात्मक फील कर रहे हैं तो उस बारे में ज़्यादा सोचने का प्रयास मत कीजिए। आपके पास बहुत कुछ करने को है जीवन में, उन पॉजिटिव चीज़ों पर ध्यान दीजिए। आज उन लोगों के साथ समय व्यतीत कीजिएगा जो आपको अनकंडीशनली प्यार करते हैं। अपने रूट्स को, यानी कि अपने फैमिली को, अपने ट्रेडिशंस को, इन सब के, इन सबको जानने का प्रयास कीजिए, इन सब के साथ समय व्यतीत कीजिए, तभी एक बिलोंगिंग की फीलिंग आपको आएगी। अभी क्या है, मन थोड़ा बहुत विचलित हो जाता है क्योंकि पता ही नहीं कि कौन अपना है कौन पराया। ओवर थिंकिंग से बचिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है, लेकिन यहाँ पे भी ओवर थिंकिंग बहुत तंग करेगी। बिजनेस, अगर कुछ भी अलग होता है तो उसको एक चैलेंज की तरह एक्सेप्ट आज करेंगे तो अच्छा रहेगा। हो सकता है परिस्थितियों में थोड़ा बदलाव आ जाए। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कोई प्रॉब्लम चल रही थी आज उसका सॉल्यूशन प्राप्त हो सकता है। वैवाहिक जीवन ठीक है, लेकिन थोड़े रिलायबल और बनिए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा साहस आपको भी दिखाना पड़ेगा। सेहत के हिसाब से डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तो तंग करेंगे ही, आ, साथ ही में थोड़ा फ्रस्ट्रेशन भी ज़्यादा रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भानवे नमः इस मंत्र का जाप कीजिए। शुभ अंक है आपका सात, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। अब चलते हैं कुंभ यानी कि Aquarius की तरफ। दिन तो ठीक है आपका, लेकिन थोड़ा बंधन में बंधा हुआ अपने आप को पाएंगे, वो मानसिक ज़्यादा दिख रहा है, इनसे निकलने की कोशिश कीजिए। कुछ भी नया करना चाहते हैं कीजिए, समय का वेट मत कीजिए कि छः महीने बाद करूँगा, दो महीने बाद करूँगा। समय तो निकल जाता है, समय निकलता रहता है। अगर वेट ही करते रहेंगे तो वो समय कभी नहीं आएगा। एक चीज़ कहूँगा कि जो लोग आपको बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, जो आपको अनकंडीशनली प्यार करते हैं, उनको थोड़ा इज्जत देना शुरू कर दीजिए। उनको फॉर ग्रांटेड आप ले रहे हैं और ये कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड आपको भी पता है, इसके कारण थोड़ी गिल्ट की फीलिंग भी होती है, तो इस चीज़ को सुधार लीजिए। इंट्यूशन अच्छी रहेगी, थोड़ा कम्युनिकेशन पे आज काम करना पड़ेगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन दिख रहा है। अ, अगर संडे को भी काम करते हैं तो बहुत फोकस रहेंगे अपने कार्य क्षेत्र में। बिजनेस, कुछ काम जो नहीं बन रहे थे आज अचानक से बन सकते हैं, कुछ ना कुछ सकारात्मकता आती हुई दिख रही है बिजनेस में। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ज़्यादा चिंता ना करें, ज़्यादा ओवर थिंक ना करें। वैवाहिक जीवन, वाणी में सौम्यता रखिए, वाणी में ग्रेस रखिए। अगर लड़ाइयाँ होती हैं या आज होती है तो ऐसे शब्दों का उपयोग मत कीजिएगा जो अशोभनीय हो। वो एक बार आपने कह तो दिए, उसके बाद सॉरी भी मांग लेंगे, लेकिन वो शब्द कभी मिटते नहीं हैं। शब्दों का बाण बहुत ज़्यादा भयंकर होता है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा नकारात्मक फील करेंगे आज। कुछ बुरा है नहीं, लेकिन आ, शायद जीवन सही डायरेक्शन में नहीं जा रहा, इसके कारण थोड़ा परेशान रहेंगे। सेहत के हिसाब से आपका आ, आपको गले के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। ओवर थिंकिंग से बिल्कुल बचिएगा आज। अचानक से ओवर थिंकिंग शाम के समय स्टार्ट हो जाएगी और गलत डायरेक्शन में आपको लेके चली जाएगी। आपके लिए उपाय है कि सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम इंद्राय नमः मंत्र का जाप करें। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। देखिए, मन में कोई बात दबाकर बैठे हुए हैं, वो किसी, ये पर्सनल लाइफ में ज़्यादा कह रहा हूँ कि किसी के बारे में कोई ओपिनियन है या किसी की बात आपको कोई चुभ रही है, बुरी लग रही है, लेकिन वो बात उनके सामने नहीं रख रहे, कहीं आपको लगता है कि वो बुरा ना मान जाए, रिश्तों में खटास ना आ जाए। कोई बात नहीं, अगर आपके मन में कुछ है वो चीज़ बोल दीजिए, क्योंकि अभी क्या है वो आपको मानसिक तौर पर पीड़ा दे रही है।
बात सही होगी, उस पर कन्वर्सेशन होगी तो शायद चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएं, लेकिन मन में ही दबा के रखेंगे तो कभी ना कभी तो निकलेगी बात, और जब बाद में निकलेगी तो एक गलत तरीके से निकल सकती है। अपने मन को थोड़ा खुश कीजिए। ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक है लेकिन मन उदास है। पैसा भी अगर आ रहा है, सब कुछ प्राप्त भी हो रहा है, लेकिन मन अगर खुश नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है जीवन में आगे बढ़ने का। कहते हैं कि आ, मन के हारे हार हैं, मन के जीते जीत। तो जब मन ही हार गया, मन ही दुखी है, तो कुछ भी चीज़ आप एंजॉय नहीं कर पाएंगे। ऐसा ही कुछ आपके साथ दिख रहा है। अपने सपनों पर काम करना शुरू कर दीजिए। वेट मत कीजिए कि एक हफ्ते बाद करेंगे, दस दिन बाद करेंगे, एक महीने बाद, दो महीने बाद, ये होगा तब करेंगे। नहीं, सपने हैं तो उनको पूरा कीजिए, पूरा करने का प्रयास कीजिए। अब सबके सारे सपने तो पूरे कभी नहीं होते, ये तो इस जीवन का कटु सत्य है, लेकिन सपने देखना और उन पे काम करना ही तो हमारे हाथ में है, और क्या कर सकते हैं। अगर कुछ पर्सनल लाइफ में सीक्रेट्स हैं तो किसी से शेयर मत किया कीजिए। आज तो स्पेशली कुछ ना कुछ सीक्रेट हर व्यक्ति का होता है, या कुछ ना कुछ प्राइवेट बातें होती हैं, हर बात शेयर करने की ज़रूरत नहीं होती। आज का दिन स्पेशली अपने घर की बातें, प्राइवेट बातें किसी दोस्त से, कलीग से शेयर मत कीजिएगा। थोड़ा जल्दबाजी से बचना है आज आपको। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे दिन ठीक दिख रहा है, अपने पोटेंशियल के हिसाब से काम कर पाएंगे। बिजनेस में तो अत्यंत लाभकारी दिन है, अचानक से भाग्य साथ देगा, अच्छा दिन है बिजनेस में। लव लाइफ में भी ठीक दिन दिख रहा है, एक दूसरे से प्यार भरी प्यार भरी बातें हो पाएंगी, अच्छा माहौल रहेगा, अच्छा एटमॉस्फेयर रहेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ी मैच्योरिटी आपको और लानी पड़ेगी। मैच्योरिटी की कमी दिख रही है, स्पेशली नवविवाहित जोड़ों में। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, लेकिन इनडिसीजन यानी कि डिसीजन नहीं ले पाएंगे कोई, और आज ही नहीं पिछले कुछ दो तीन दिनों से ये हो रहा है। अगर कोई बड़ा निर्णय है तो किसी से गाइडेंस ले सकते हैं, चीज़ें सॉर्ट आउट हो सकती हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, बॉडी पेन बहुत रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है। अगर वाहन खरीदने के बारे में सोच रहे थे तो थोड़ा सा और सब्र कर लीजिए, हो सकता है आने वाले दिनों में कुछ अच्छी डील आ जाए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम इंद्राय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है पाँच, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तो ये था चार सितंबर का राशिफल। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।